Welcome friend, Tony Ka aquarium में फिर से आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन। आप लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया इतने कम समय में, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। तो चलिए आज मैं बातें ना बढ़ा के आप लोगों को Daphnia culture सिखाऊंगा, जो कि आप लोग एक्वेरियम से रिलेटिव वीडियो देख रहे हैं। तो सबसे पहले आपको एक प्लास्टिक का डब्बा लेना है। देखिए मैंने एक छोटा सा डब्बा ले लिया, आप बड़ा भी ले सकते हो, आपको जितना कल्चर चाहिए उस तरह का ले सकते हो। तो चलिए आप डब्बे में आपको पानी डालना है। तो पानी कौन सा डालना है? पानी आपको एक्वेरियम का पानी डालना है या अपने फिश टब का डालना है। तो मैं अपने कम्युनिटी टैंक जो बनाया है दोस्तों, इसकी वीडियो आप देख सकते हो जाके कि ये टैंक मैंने कैसे बनाया है। तो इसी से मैंने पानी डाल लिया दोस्तों। अब <clears throat> इसमें आपको कैसे Daphnia culture करना है तो आपको पूरा वीडियो देखना है, तभी आप एक एक स्टेप समझ सकेंगे दोस्तों और अपने घर पे तैयार कर सकेंगे Dafnia को। तो चलिए दोस्तों, इस पानी में अब क्या डालना है। देखिए ये जो कैप्सूल है ये मार्केट में बहुत महंगा आता है, तो उसी लिए मैं आप फ्री में बनाना सिखा रहा हूँ। तो फ्री में बनाने के लिए आपको केला का छिलका चाहिए दोस्तों, यानी बनाना पिल्स। ये देखिए मैं केला को हटा लिया, सिर्फ केला का छिलका चाहिए आपको। तो ये Tony Ka Aquarium देख रहे हैं दोस्तों, मैं हर चीज़ घर पे ही बनाना सिखाता हूँ, आप मेरे वीडियो में जाके देख सकते हो। तो ये देखिए मैंने केला का छिलके को डाल दिया है और ये नेट लगा दे रहा हूँ। ये नेट नहीं है दोस्तों, ये दुपट्टा का जो नेट आता है उसी को मैं लिया हूँ, हल्का नेट है। आप चाहो तो मार्केट से भी नेट ला के लगा सकते हो, पर कोई फ़ायदा नहीं है। आपका घर पे जो भी हल्का पतला कपड़ा है, नेट है, उसे लगा सकते हो। तो चलिए इसे रख देता हूँ मैं धूप में कुछ दिन के लिए। तो ये आप लोग घर पे भी अपने से बना सकते हो और अपने फिश फ्राई को और अपने बेटा फिश को, वीडो फिश को, सभी को खिला सकते हो। तो चलिए मैं आज आपको Daphnia culture करना सिखाता हूँ दोस्तों। तो ये देखिए ये मेरा चार दिन बाद का रिजल्ट है दोस्तों। चार दिन बाद देख सकते हो पानी पूरा ब्लर हो चुका है, यानी वाइट हो चुका है और केला का छिलका पूरा मुड़ चुका है। तो ये आप लोग Tony Ka Aquarium देख रहे हैं दोस्तों। आप लोग अगर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियो हमेशा मिलता रहे। और ये देखिए ये सात दिन बाद का रिजल्ट है, ये पूरा ब्राउन हो चुका है, यानी इसमें पूरा Daphnia culture हो चुका है। फिर भी मैं इसे अभी यूज़ नहीं करूँगा, इसको मैं और कुछ दिन छोड़ दूंगा। तो चलिए कुछ दिन बाद मिलते हैं। ये देखिए पानी का कलर दोस्तों, ये चौदह दिन बाद का रिजल्ट है, यानी दो हफ्ते बाद का रिजल्ट है। तो अब इसमें आप लोग सोचते होंगे कि ये लाल पानी को मैं अपने मछली को कैसे खिलाऊंगा। तो चलिए मैं दिखाता हूँ कि इसमें कितना सारा Dafnia है और आप अपने फिश फ्राई को, अपने फिश की बेबी को आप अपना बेटा फ़िश को खिला सकते हो। इससे आपके मछली जल्दी अंडे देंगे और आपके फ़िश फ्राई जल्दी ग्रोथ में आएंगे। तो ये देखिए, नीचे देख सकते हो, डब्बा के नीचे देखो अच्छे से कितना सारा Dafnia घूम रहा है। ऐसे आप लोगों को समझ में नहीं आएगा दोस्तों, तो मैं आप लोगों को दिखाने के लिए और थोड़ा कोशिश करता हूँ, क्योंकि मैं मोबाइल से शूट कर रहा हूँ दोस्तों। मेरा पास ना ना ही डीएसएलआर और ना ही कैमरा है, तो मैं मोबाइल से ही दिखाने का कोशिश करूँगा दोस्तों आप लोगों को। ये देखिए, मैं एक वाइट डब्बा ले लिया दोस्तों, इसमें मैंने डाल दिया और पानी ज़्यादा गाढ़ा होने के बाद आपको मोबाइल से अच्छी से नहीं दिखेगा। तो चलिए इसमें मैं और थोड़ा सा अपना बुद्धि दिखाता हूँ। तो इसमें मैं थोड़ा पानी मिला लेता हूँ दोस्तों, नॉर्मल पानी ऐड कर लेता हूँ। इससे आप लोग अपने Dafnia को इसी तरीके से आप अपने मछली को भी फीडिंग करवा सकते हो। तो ये देखिए दोस्तों, आप लोग गौर से देखिए, मैं जूम करके दिखाने का कोशिश करूँगा कि इसमें कितने सारे Dafnia हैं दोस्तों, जो कि फ़िश बेबी के लिए बहुत ही विटामिन चीज़ है दोस्तों। आपका फ़िश फ्राई एकदम बड़ा बड़ा हो जाएगा। और अगर आपका बेटा फ़िश अंडे नहीं दे रहे हैं तो इसे खिलाइए, वो ओवरलोड हो जाएगा अंडों से। कोई भी मछली को खिलाइए ये Dafnia, उसमें आपका बहुत ज़्यादा प्रोटीन है। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। आप लोगों के लिए इतना मेहनत करता हूँ दोस्तों कि क्या बोलूँ। ये देखिए, अच्छे से देखिए, पूरा पानी में भरा हुआ दोस्तों। मैं इतना ज़रा पानी लिया तो इसमें इतना सारा Dafnia है, तो आप एक डब्बे का पानी में कितना Dafnia होगा वो आप सोच सकते हो। तो चलिए और सहज और आसान करने के लिए मैं इसमें वाइट वाले में डाल दिया दोस्तों। अब मैं दिखाता हूँ आपको कि Dafnia इसमें कितना है। ये देखो दोस्तों, छोटे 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 ये सब सारे Dafnia हैं दोस्तों। ये Dafnia आप अपने मछली को खिलाओ, बेटा फ्राई को खिलाओ, अपने फिश को खिलाओ, किसी को भी खिलाओ, ये बहुत ज़्यादा प्रोटीन रहता है। तो आपको और किस चीज़ का कल्चर सीखना है आप लोग कमेंट ज़रूर करें दोस्तों। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं। और ये देखिए, ये Dafnia होता है, ये जो मैं पिक्चर दिखा रहा हूँ यही Dafnia होता है दोस्तों। तो इसी Dafnia को खाने से आपकी मछली बहुत ज़्यादा ग्रोथ में आएगी और जल्द बड़ा हो जाएगी दोस्तों। ये देख सकते हो डब्बे में मैं मैं आप लोगों को दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ। देखिए, मैं जूम करके दिखाया, ऊपर से दिखाया, नीचे से दिखाया, अब फिर से जूम करके दिखा रहा हूँ कि इस पानी में कितना सारा Dafnia है। और आप अपने फिश फ्राई को खिला सकते हो, वीडियो टेट्रा को खिला सकते हो, आपका एक्वेरियम में जितने भी मछली है सारे को आप खिला सकते हो। तो आप अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और ये कमेंट ज़रूर करें कि आप लोग ये चीज़ बना पाएंगे घर पे या नहीं पाएंगे, क्योंकि ये मैं फ्री में आपको बनाना सिखाया, ना कोई कैप्सूल ना कोई मेडिसिन, सिर्फ एक केला का छिलका से आप घर पे Dafnia Culture कर सकते हो। ये देखिए दोस्तों, मैं जूम करके दिखा रहा हूँ कितना सारा Dafnia है, सिर्फ नीचे इतना है, पूरा ग्लास में कितना होगा दोस्तों।
आप समझ सकते हो उतना बड़ा डब्बा में मैंने थोड़ा सा पानी लिया है जिसमें इतना सारा Dafnia है, तो मेरा पूरा डब्बा में कितना सारा Dafnia होगा। तो आप लोग देख रहे हो Tony Ka Aquarium. दोस्तों मैं हर चीज़ घर पे ही बनाना सिखाता हूँ, चाहे वो फ़िश फ्राई का फीडिंग का ड्रॉप हो या एक्वेरियम हो या फिर आपका फ़िश पॉन्ड हो, सारा चीज़ मैं घर पे बनाना सिखाता हूँ दोस्तों। तो आप लोग अगर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और अगर आप लोग पुराने हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और ये Dafnia culture अपने घर पे करें और अपने फ़िश फ्राई को खिलाएं।